हमारे भीतर खड़ा होता है, जब हम सूर्य नरायण भगवानों को अर्ग देते हैं, जल चड़ाते हैं, तो वो जल प्रत्वी पर जब गिरता है, तो उसके चीते हमारे शरीर पर लगते हैं, क्या वो ठीक है, क्या वो स्रिष्ट है, तो श्यो महापुरान की कथा करती है, बहाओ निर्मित करते हैं, वो गलत नहीं हो सकता, कारण अब वो भी समझ लीजिए, अब सूर नरेन भगवानों को आप जल चड़ा रहे हो, तो छीचे नहीं लगें, उसके लिए क्या श्टूल पे चड़के चड़ा होगे, कि कुर्सी पे चड़के चड़ा होगे, आरे बोल के दिमाग हमें ये बात भरा गई कि हम भगवान को जल चड़ाते हैं, वो हमारे शरीर में छीटे लगते हैं, जमीन पे से पानी गिरता है, वो हमारे शरीर को छीटे लगते हैं, भगवान को अच्छा नहीं लगता होगा, कौन ने कहा फिले तुसको पकड़ के लागगा। क्योंकि मेरे राम जी महाराज, मेरे भगवान कृष्ण, बड़े बड़े संत, साधो, सन्यासी, तपस्वी, साधाक, उपासक जितने भी हुए, जिन्होंने सूरी की अरादना करी, इन्होंने टेविल पे चड़कर या कुरसी पे चड़कर जल नहीं चड़ाया इन्होंने प्रत्वी पर खड़े होकर ही क्योंकि प्रत्वी तत्व के देव है शिव जब हम मृत्यू लोग पर खड़े होकर प्रत्वी पर खड़े होकर भगवाइंशंकर कर भाग प्रत्वी तत्व को धानना करकर जल को हाथ में लेकर जब समर्पित करते हैं और जो जल नीचे गिरता है वो शरीर पर अगर लगता है तो हमको उसका अशिर्वान ही प्राप्त होता है दोश नहीं लगता और लोगों ने इसको विपरित कर दिया कि कौन ने विपरित करा कहीं लोगों ने इसको विपरित कर दिया कौन ने विपरि सूरी को जल चड़ाओगे तो सरीर में लगेगा सरीर में लगेगा तो दोश लगेगा इसको कह कहकर घर घर में सूरी को जल चड़ाना लोगों ने बंड कर दिया कि आप जल चड़ाएंगे तो दोश लगेगा सरीर पर चीता लगेगा शरीर को ऐसा लगेगा यह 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 दोश तो इसमीं कितनी सुंदर वाते मारा जाता है हाथ सिर से आठ इंच की दूरी पर होना चाहिए जम के बोली है से कितना उंचा होना चाहिए आठ इंच उपर अपना हाथ होना चाहिए मस्तक्सिस सूरी को जल चड़ाते समय और ना चांडी का ना इश्टिल का ना लोहे का ना प्राश्टिक का ना कांच का ना सोने का कोई बरतन ना कांसे का ना अल्मोनियम का ना पीतल का केवल एक पात्र होना चाहिए वो है थांबे का काई का पात्र होना चाहिए थांबे का पात्र होना चाहिए थांबे का पात्र और सूरी नरहन भगवान को जब 8 इंच ऊपर तुम्हारा हस्त है और जब सूरी को जल चड़ा रहे हैं कैसे जल चड़ाना है वो भी समझ लीजिए अगर कोई कैंसर का मरीज है जिसके चेश्ट में कैंसर आ गया हो लेफ्ट में राइट में कहीं पर कैंसर आ गया हो या कोई गठान आगई हो तो महराज आप जल चड़ाते समय उस जल की धार को सूरी भगवान को जब चड़ा रहे हो ना चाहिए जिस्से सूरी के किरंट उस जल में से आपके ऊस इस्ठान पर पड़े उस जगहां पर पड़े जहां पर गठान है महाराज आप लगाथकर जल to आपका म沒有 थो करते हैं आपका भेसे ही ज की दिन आपका स्वास्तर गरवड़ रहता है पांडेन्गों के दिन यह जोतीश शास्तर के अंत्रगत यह एक बनेश शास्तर जो हमारे यहां हैं रंगों के हिसाब से यह जितने रतन होते हैं मानिक हुआ मोती हुआ नीलम हुआ मुंगा हुआ उक्राज हुआ यह क्यों करते हैं यह पीला है यह सफेर है यह नीला है यह लाल है इसको शरीर में क्यों पिनाते हैं उसका कारण होता है कि जब शरीर में पेंते हैं सूरी की किरन उसमें पड़ती है हमारे शरीर पर वो कलर का इडिक्ट पड़ता है उस कलर को शरीर पर लगता है और शरीर पर लगता है तो हमारा शरीर धीरे धीरे हमारी जो इंद्रियां है वो सही होने लगती है काम सही होने ल